हलो फ्रेंड्स वेलकम टू जोतीज किचन फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं हरे मटर की ग्रेवी वाली सबजी रावा इस्टाइल में ये सबजी बहुत ही टेस्टी बनती है इसे हम चाहे रोटी के साथ खाये या फिर पूरी पराठा चावल के साथ बहुत ही स्वाधिश् तो फ्रेंड्स इसे पहले कि हम सुरू करें यादि आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा तो चलिए फ्रेंड्स बनाना सुरू करते हैं यहाँ पे मैंने लिए हैं एक कप ताजे हरे मटर इसे मैंने अच्छे से दूर लिये है अब हम कड़ाही में पानी रखेंगे लगभग दो गिलास बॉयल होने के लिए और इसमें मटर को डालेंगे देल मिनटी से हाई फ्लेम पे बॉयल करेंगे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक मिलाया है ताकि हरा कलर बना रहे हिट मटर का अब मैंने यहाँ पे लिया है दो पके टमाटर एक बड़ी साज की हरी मीच और पांच्छे काजू को मैंने भीगा लिया है गरम फानी में अब हम ग्राइंडिंग जार में टमाटर को रफली चौप करके डालेंगे हरी मीच डालेंगे इसके साथ ही काजू डालेंगे और इसका एक बड़ीया सा पेस्ट बना लेंगे तो मैंने इसे grind करके पेश्ट बना लिया है कुछी इस तरीके से ये बनके अब तयार है पेश्ट अब हमारा मटर भी boil हो गया है लगभग 1-2 मिनट गैस का flame हम off करेंगे और इसे छान लेंगे ठंडा होने के लिए side में रख लेंगे दूसरी तरफ मैंने अद्रक लशुन क्रश करके लिया है और एक बड़ी size की प्याज को मैंने बारीक चॉप किया है कडाही में अब हम तेल गरम करेंगे जिसमें थोड़ी सी तेज पत्ता दो लॉंग दो इलाइची छोटी वाली और इसके साथ ही लगवब एक इंच टुकडे मैंने दालचीनी के डाले है एक चम्मच जीरा डालके इसे बढ़िया से चटकाया है कुछ शेकेंड अब हम इसमें क्रश किया हुआ आद्रक लशुन भी मिला लेंगे इसके साथ ही जो हमने प्याज को चौप करके रखा है उसे भी इसमें मिलाएंगे और भूनेंगे तो लगवब देड से दो मिनट हम इसे मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे गैस का फ्लेम अब हम लो कर देंगे और कुछ मसाले मिलाएंगे तो एक चमच मैंने धनिया पाउडर आधा चोटा चमच लदी पाउडर और आधा चोटा चमच मैंने लालमीच पाउडर मिला लिया है अब हम इसे भी कुछ सेकिंड तक भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे तो इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे काजू टमाटर मिर्च का पेस्ट इसे भी हम बराबर चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे एक से देर मिनट तक भूनेंगे तो फ्रेंट्स हमें अब इसे कुछ देर के लिए ढखके भी पका लेना है ताकि मसाले हमारे अच्छे से पक जाए तो मैंने इसे ढख दिया है लगवग दो मिनट के लिए हमें इसे ढखके भी भूनना है लेकिन बीच बीच में हमें इसका डखकन हटाते हुए इसे चलाते रहना है नहीं तो इसकी तली में मसाले चिपक जाएंगे तो अब मसालों से तेल अलग होने लगा है मसाले हमारे अच्छे से पक गए है इसमें अब हम मिलाएंगे नमक यहां पर मैंने आधा चमच नमक मिलाया है अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसमें मिलाएंगे बॉयल किया हुआ हरा मटर तो मटर भी मैंने मिलाया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे चलाते हुए लगभग एक से देड़ मिनर तक हमें से ऐसे ही भूनेंगे फिर से तो अब हम इसमें मिलाएंगे पानी पानी हमें इसमें नॉर्मल नहीं मिलाना है गरम करके ही मिलाना है तो मैं यहाँ पे एक कप के लगभग पानी मिला रही हूँ पानी मिलाने के बाद हम इसे कुछ दिर तक ढखके भी पकाएंगे तो मेडियम फ्लेम पे हमें इसे ढखके एक बढ़िया सा उबाल आने तक पका लेना है तो मैंने इसे ढख दिया है और लगभग एक मिनट के बाद ढखकन को हटाया है तो थोड़ी सी हमारी ग्रेवी अब गाड़ी हो गई है और अब हम मतर को भी जेक करेंगे ये सौफ्ट हो गया है कि नई तो मैंने यहाँ पे मतर को जेक किया है मतर हमारा अच्छे से सौफ्ट हो गया है पक गया है तो अब हम इसमें मिलाएंगे कसूरी मेथी मैंने यहाँ पर रोश्टेट कसूरी मेथी मिलाई है एक बड़ा चम्मच अच्छे से क्रश करके और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर यादा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी मिला लिया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स करें ग्रेवी एकदम गाड़ी सी हो गई है जैसी हमें चाहिए और सबजी हमारी एकदम बढ़िया से बनके अब तयार है तो अब हमें गैस का फ्लेम आफ करना है और इसे खाने के लिए प्लेट में निकाल लेना है तो यह देखें फ्रेंट्स कितनी अच्छी हमारी मटर की वाली तयार है तो फ्रेंट्स अगर ये हमारी सबजी की रेसिपी आपको पसंद आई वीडियो को लाइक करिए इसके साथ ही हमें कमेंट करना मत भूलिएगा